हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Vishal Golaniya, Forever business owner, Forever Living Products की कंपनी पॉलिसी वीडियो सीरीज के नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। पूरे प्लेलिस्ट को आप स्टार्टिंग से देखें, तभी आपको आगे के वीडियोस और अच्छे से समझ में आएंगे। Forever Living Products की कंपनी पॉलिसी वीडियो सीरीज का ये चौथा चैप्टर का ही भाग है। इस वीडियो में हम प्रेफर्ड कस्टमर की छह महीने की पॉलिसी के बारे में बात करेंगे। बहुत सारे लोग होंगे जो फॉरएवर में जुड़े होंगे और प्रेफर्ड कस्टमर लेवल पर होंगे, उनके लिए यह वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। प्रेफर्ड कस्टमर की छह महीने की पॉलिसी जो कि नवंबर 2010 से लागू है। आप Forever Living Products में ज्वाइन हुए हैं और ज्वाइन होने की तारीख से छह महीने तक प्रेफर्ड कस्टमर लेवल पर है, तो उसके बाद आप चाहे तो एक नया स्पॉन्सर चुन सकते हैं, यानी छह महीने के बाद आप किसी दूसरे व्यक्ति के नीचे ज्वाइन हो सकते हैं। एक एग्जाम्पल देता हूं, मान लीजिए आप 1 जनवरी 2023 के दिन फॉरएवर में ज्वाइन हुए हैं और 30 जून 2023 यानी कि छह महीने तक आप असिस्टेंट सुपरवाइजर नहीं बनते हैं, यानी कि प्रेफर्ड कस्टमर रहते हैं, तो 30 जून के बाद यानी कि 1 जुलाई 2023 से आप चाहो तो किसी दूसरे व्यक्ति के नीचे फिर से ज्वाइन हो सकते हैं, यानी आप अपना स्पॉन्सर बदल सकते हैं। एक प्रेफर्ड कस्टमर जो एक नया स्पॉन्सर चुनता है वो किसी भी पूर्व डाउनलाइन और संचित मूव अप सीसी को खो देगा और सभी लागू इंसेंटिव के लिए पुनः रूप में गिना जाएगा। 1 अप्रैल 2015 से लागू फॉरएवर बिजनेस ओनर एप्लीकेशन पर सिंगल नेम रिक्वायर्ड की नई पॉलिसी के कार्यान्वयन के साथ अपने मूल फॉरएवर बिजनेस ओनर एप्लीकेशन पर दूसरे आवेदक वाले प्रेफर्ड कस्टमर दूसरे आवेदकों का नाम पूरा होने पर स्वचालित रूप से हटा दिया जाएगा। Active qualification, volume bonus, leadership bonus और सभी इंसेंटिव्स के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए एक एफबीओ को एक्टिव होना जरूरी है और उस कैलेंडर महीने के दौरान मार्केटिंग प्लान की अन्य सभी आवश्यकताओं को पूरा करना जरूरी है जिसमें बोनस अर्जित किए जाते हैं। अपनी होम ऑपरेटिंग कंपनी में महीने में एक्टिव माने जाने के लिए एक एफबीओ के पास उस महीने के दौरान होम ऑपरेटिंग कंपनी में कुल 4 एक्टिव सीसी होने चाहिए, जिनमें से कम से कम एक सीसी पर्सनल आईडी में होना चाहिए और बाकी खुद स्पॉन्सर किए प्रेफर्ड कस्टमर से होने चाहिए। एक विदेशी ऑपरेटिंग कंपनी में महीने के लिए एक्टिव माने जाने के लिए उसे पिछले महीने के दौरान होम ऑपरेटिंग कंपनी में एक्टिव के रूप में योग्य होना चाहिए या चालू महीने के दौरान उस विदेशी ऑपरेटिंग कंपनी में कुल 4 एक्टिव सीसी होने चाहिए, जिनमें से कम से कम एक पर्सनल आईडी में सीसी होना चाहिए।
एक्टिव क्वालिफिकेशन हासिल नहीं करने वाले असिस्टेंट सुपरवाइजर को उस महीने पर्सनल बोनस या प्रेफर्ड कस्टमर बोनस का भुगतान नहीं किया जाएगा। सुपरवाइजर, असिस्टेंट मैनेजर और मैनेजर जो एक्टिव क्वालिफिकेशन हासिल नहीं करते हैं, उन्हें उस महीने वॉल्यूम बोनस का भुगतान नहीं किया जाएगा। किसी एफबीओ द्वारा अर्जित कोई भी बोनस जो महीने के दौरान एक्टिव नहीं है, मार्केटिंग प्लान के अनुसार उसके एक्टिव अपलाइन एफबीओ को भुगतान किया जाएगा। एक एफबीओ जो एक्टिव नहीं होने पर किसी भी बोनस को प्राप्त नहीं कर पाता है, वो अगले महीने एक्टिव एफबीओ के रूप में बिना पूर्वव्यापी आवेदन के फिर से बोनस प्राप्त करने योग्य हो सकता है। बोनस और प्रॉफिट की गणना और भुगतान। सभी बोनस की गणना एफबीओ के मासिक रिकैप में निर्धारित बोनस रिकैप प्राइस यानी बीआरपी पर की जाती है। बोनस की गणना एफबीओ के उस समय के लेवल के अनुसार की जाती है जब प्रोडक्ट्स का ऑर्डर किया जाता है। बोनस उच्च लेवल पर जाने की तारीख पर आधारित होते हैं। एक एफबीओ को अपने द्वारा स्पॉन्सर किए हुए टीम में किसी भी एफबीओ पर वॉल्यूम बोनस नहीं मिलता है जो मार्केटिंग प्लान में समान स्तर पर है। हालांकि उसे लेवल की उन्नति और अन्य इंसेंटिव के लिए ऐसे स्रोतों से पूर्ण सीसी प्राप्त होते हैं। मान लीजिए आप सुपरवाइजर लेवल पर है और आपके डाउनलाइन में भी एक व्यक्ति सुपरवाइजर है, तो उसमें से आपको वॉल्यूम बोनस नहीं मिलेगा, लेकिन आपको असिस्टेंट मैनेजर बनने के लिए जो सीसी चाहिए वो आपके नीचे के सुपरवाइजर में से आपको मिलेंगे। जिस महीने कंपनी से उत्पाद खरीदा गया था उसके अगले महीने की पंद्रहवीं तारीख को एफबीओ के बैंक खाते में बोनस भुगतान जमा किया जाता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए जनवरी महीने की खरीदारी के बोनस 15 फरवरी को बैंक खाते में जमा किए जाते हैं। कमाई का सारांश, बोनस रिकैप स्टेटमेंट, अर्जित बोनस और अन्य डेटा www.foreverliving.com के माध्यम से ऑनलाइन उपलब्ध कराया जाता है। प्रेफर्ड कस्टमर द्वारा की गई खरीदारी पर उत्पन्न लाभ का भुगतान एफबीओ की बोनस राशि के साथ अगले महीने की 15 तारीख को किया जाता है। जिस देश में प्रॉफिट या बोनस अर्जित किए जाते हैं उस देश के बाहर किसी एफबीओ को किए गए भुगतान पर अर्जित कोई भी थर्ड पार्टी शुल्क या फीस या टैक्स की जिम्मेदारी उस एफबीओ की होगी। फॉरएवर बिजनेस ओनर यानी एफबीओ की 36 महीने की पॉलिसी जो सितंबर 2017 से लागू और नवंबर 2020 में लागू है। एक एफबीओ जिसने लगातार 36 महीनों तक कोई भी प्रोडक्ट्स की खरीदारी नहीं की है, वह अपने सभी स्पॉन्सर किए डाउनलाइनों को खो देगा। उसकी सारी डाउनलाइन उसके अपलाइन एफबीओ के नीचे चली जाएगी। यदि एफबीओ के पास अपनी टीम में पहली लाइन के मैनेजर है तो ये सारे मैनेजर उसके अपलाइन एफबीओ के नीचे चले जाएंगे और उन सभी मैनेजरों को इनहेरिटेड मैनेजर यानी विरासत में मिले हुए मैनेजर कहा जाएगा। इन शॉर्ट, अगर आपको अपनी टीम को नहीं खोना है तो 36 महीनों में कम से कम एक बार आपको अपने पर्सनल आईडी में प्रोडक्ट्स खरीदना जरूरी है।
तो ये था कंपनी पॉलिसी का चौथा chapter, bonus structure, marketing plan. I hope कि आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, जब तक समझ में ना आए तब तक देखें। चाहे तो आपके स्पॉन्सर या एक्टिव अपलाइन से पूछे या फिर इस वीडियो में आपका सवाल कमेंट करें। मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द रिप्लाई कर पाऊं। दोस्तों, कैसा लगा यह वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। इस वीडियो को और कंपनी पॉलिसी सीरीज के प्लेलिस्ट को शेयर कीजिए अपने सभी टीम मेंबर्स को, ताकि वह ज्यादा से ज्यादा सीख सके, उनकी टीम को सिखा सके और अपने बिजनेस को बढ़ा सके। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।